Hi everyone, welcome back in Hindi class. आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे।
सो फ्रेंड्स, आज की हमारी क्लास में हमारा टॉपिक है बालगोबिन भगत। रामवृक्ष बेनीपुरी जी द्वारा रचित यह पाठ एक रेखा चित्र विधा में लिखा गया है, जिसमें एक व्यक्ति जो कि साधु भी हैं और गृहस्थ भी हैं, जिनका नाम बाल गोविंद है, उन पर आधारित है। बालगोबिन भगत के व्यक्तित्व का चित्रण यहाँ पर लेखक ने अपने शब्दों के माध्यम से किया है। फ्रेंड्स, रेखा चित्र एक ऐसी विधा है जिसमें किसी घटना या व्यक्ति का शब्द चित्र प्रस्तुत किया जाता है। अर्थात जैसे कोई सड़क है, कोई भी वस्तु है, उसके बारे में इस प्रकार वर्णन किया जाता है जैसे वह हूबहू हमारे सामने उपस्थित हो। मतलब सड़क का रंग, रूप, लंबाई, चौड़ाई, सड़क का आकार कि वह गोल है, लंबी है, सर्पाकार है। उसी प्रकार अगर कोई व्यक्ति हो तो व्यक्ति के बाल, आंखें, गाल, रंग, पहनावा, जैसा भी वह दिखता है, उसका कद, उसकी दाढ़ी, सब कुछ जैसे का तैसा वर्णन किया जाता है। तो इसे हम रेखा चित्र कहते हैं। यानी रेखा चित्र एक ऐसी विधा है जिसमें किसी व्यक्ति, वस्तु या घटना का वर्णन शब्दों के द्वारा या रेखाओं के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। यह बिल्कुल संस्मरण जैसी होती है। यानी संस्मरण जो विधा है और रेखा चित्र जो है, दोनों में काफ़ी समानताएं होती हैं, किंतु अंतर यह होता है कि संस्मरण में किसी अनुभव को जो हमारे जीवन में घटित हुआ है, ऐसी किसी घटना को हम याद करके बताते हैं, किंतु इसे उतनी बारीकी से नहीं बताया जाता है कि उसका चित्र हमारी आंखों के सामने बन जाए। रेखा चित्र में यही अंतर है। रेखा चित्र हमारे सामने उस व्यक्ति या घटना का चित्र प्रस्तुत कर देता है। इस तरह से हम इसका वर्णन करते हैं। डियर फ्रेंड्स, रेखा चित्र और संस्मरण विधाएं आप समझ गए होंगे। चलिए लेखक का संक्षिप्त परिचय समझ लेते हैं। रामवृक्ष बेनीपुरी, इनका जन्म बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के बेनीपुर गांव में सन अठारह सौ नवासी में हुआ था। बचपन में ही माता-पिता का निधन हो जाने के कारण आरंभिक वर्ष अभावों, कठिनाइयों और संघर्षों में बीता। दसवीं तक शिक्षा प्राप्त करने के बाद वे सन 1920 में राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन में सक्रिय रूप से जुड़ गए। कई बार जेल भी गए। इनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। इन्होंने कुछ प्रमुख कार्य भी किए, जैसे उपन्यास पतितों के देश में, कहानी इन्होंने लिखी चिता के फूल, नाटक लिखा अम्बपाली, रेखा चित्र लिखा माटी की मूर्तें, यात्रा वृतांत पैरों में पंख बांधकर और संस्मरण इन्होंने लिखा जंजीरें और दीवारें। तो यह उनके कुछ प्रमुख कार्य हिंदी साहित्य में रहे। आइए अब हम पाठ का संक्षिप्त परिचय और पाठ का सार समझते हैं। इस पाठ में रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने बाल गोविंद भगत नाम की इस अनूठी रचना को गांव के जनजीवन से जोड़ा है। रामवृक्ष बेनीपुरी ने बड़ी सुंदरता से इस कहानी में बालगोबिन का चरित्र उभारा है। इसमें लेखक बालगोबिन जी के माध्यम से सामाजिक रूढ़ियों पर प्रहार करते हैं। भारतीय संस्कृति में साधु संतों का विशेष रूप से मान सम्मान किया जाता है। उनकी वेशभूषा देखकर ही लोग उन्हें आदर भाव देने लगते हैं। लेखक अपनी कहानी से साधु संतों की सही परिभाषा को समाज में प्रस्तुत करता है। उसके अनुसार मात्र साधुओं के वस्त्र धारण कर लेने और घर परिवार छोड़ देने से व्यक्ति को साधु संत नहीं बनाया जा सकता। साधु संत बनने के लिए उनके आदर्शों को जीवन में उतारना सही अर्थों में साधुत्व कहलाता है। बालगोविंद ने परिवार को नहीं छोड़ा, अपने कर्तव्यों को पूरी निष्ठा के साथ निभाया है। वह कभी झूठ नहीं बोले, सबके साथ खरा व्यवहार करते थे, बिना पूछे किसी की चीज़ नहीं लेते थे, हमेशा भजन गाते, खेती करते, जो कुछ मिलता उसे भगवान को भोग लगाए बिना स्वयं नहीं लेते थे। उनके ये ही गुण उन्हें साधु संतों की श्रेणी में सबसे ऊपर खड़ा करते हैं। और यही नहीं, उन्होंने समाज में चली आ रही सड़ी गली परंपराओं को भी तोड़ा। इसका प्रत्यक्ष उदाहरण है कि उनके बेटे की मृत्यु के पश्चात अपनी बहू के भाई को उसका दूसरा विवाह करने का आदेश दे दिया। बालगोविंद जैसे सच्चे साधु समाज में अब लुप्त हो गए हैं, यानी अब ऐसे साधु हमें दिखाई नहीं देते। अब तो केवल साधुओं के वेश में हमें ढोंगी मिलते हैं। पाठ का सार। बालगोबिन भगत नाम के व्यक्ति का इस पाठ में चित्रण किया गया है। उसकी शारीरिक विशेषताओं के साथ उसके पहनावे का भी वर्णन किया गया है। उनके पहनावे और वेश से उन्हें साधु नहीं कहा जा सकता। वे गृहस्थ थे, उनको एक बेटा और बहू था। परिवार और खेती बाड़ी के होते हुए भी बालगोबिन सन्यासी की तरह थे। वे कबीर को साहब यानी ईश्वर मानते थे।
उनके गीतों से निकले हुए भावों और आदेशों का अक्षरशः पालन करते थे। सीधा और सच्चा व्यवहार रखते थे। किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते थे। किसी दूसरे की चीज़ को बिना पूछे उपयोग नहीं करते थे। ना ही दूसरे के खेत में शौच आदि करते थे। खेत में पैदा हुए अनाज को सिर पर लाद कर कबीर के दरबार में ले जाते। वहाँ से प्रसाद के रूप में जो भी मिलता था, उसी से गुजारा करते थे। लेखक उनके द्वारा गाए गए कबीर के पद को सुनकर आनंदित हो उठता था। यहाँ लेखक ने आषाढ़ के महीने में प्रकृति और खेतों में होने वाली चहल पहल का उल्लेख भी किया है। आषाढ़ के महीने में बरसात होने के बाद गांव के सभी लोग खेतों में आकर धान की रोपाई आरंभ कर देते थे। औरतें खाना लेकर आती थीं। बालगोबिन भगत भी अपने खेत में धान की रोपाई करते थे और अपनी संगीतमय आवाज़ में जब गाते थे तो सभी स्त्री पुरुष बच्चे झूमने व गुनगुनाने लगते हैं। हलवाहों और रोपाई करने वालों में जोश और उमंग की लहर व्याप्त हो जाती है। इस पाठ में भाद्रपद महीने की अंधेरी व आधी रात में मूसलाधार वर्षा के बाद होने वाली बादलों की गर्जन, बिजली की कड़क, टिड्डों और मेंढकों की आवाज़ का शोर भी बालगोबिन की मधुर आवाज़ को नहीं दबा पाता। अंधेरी रात में उनके द्वारा गाए जाने वाला एक गाना सबको चौंका देता है। जब सारा संसार सो जाता है तो बालगोबिन सबको सचेत करते हुए गाना गाते हैं। कार्तिक के महीने में बालगोबिन शीघ्र ही नदी स्नान करके प्रभात फेरी पर निकल पड़ते हैं। माघ महीने की रक्त को जमाने वाली ठंड में वे पूर्व की ओर मुंह करके एक चटाई पर अपनी खंजड़ी बजाकर गाने बैठ जाते हैं। गाते गाते वे इतने रोमांचित हो जाते कि कपकपा देने वाले उस जाड़े में भी उनके माथे पर पसीना आ जाता था। गर्मियों में घर के आंगन में ही उनके कुछ प्रेमी यानी उनके संगीत को सुनने वाले बैठते। बालगोबिन आगे आगे गाते, पीछे उनके प्रेमी मंडली दोहराती। धीरे धीरे उनका स्वर ऊंचा हो जाता और मन शरीर पर हावी हो जाता। देखते देखते बालगोबिन नाचने लगते। बालगोबिन भगत के संगीत की उत्कृष्टता उसके इकलौते बेटे की मृत्यु पर भी देखने को मिली। बालगोबिन का मानना था कि बीमार और कमज़ोर लोगों को प्रेम की अधिक आवश्यकता होती है। बेटी की लाश को आंगन में लिटाकर फूल और तुलसी उस पर बिखेर रखे थे। बालगोबिन जमीन पर बैठे अपने पुराने स्वर और तल्लीन भाव से गा रहे थे। गाने के बीच में वे अपनी पुत्र वधु को रोने के बदले उत्सव मनाने को कह रहे थे। वे कहते, आत्मा और परमात्मा के मिलन से बढ़कर कोई आनंद नहीं है। लेखक को वह कभी पागल लग रहा था तो कभी उसमें उनका मृत्यु पर विजय प्राप्त करने का दृढ़ विश्वास बोलता दिखाई दे रहा था। कहने का अर्थ है कि बालगोबिन भगत एक साधारण मनुष्य लगते ही नहीं थे, वे कोई महान साधु लगते थे, जबकि वह थे एक सीधे साधे गृहस्थ व्यक्ति। बालगोबिन भगत ने क्रियाकर्म संबंधी रीति एवं परंपराओं की चिंता न करते हुए अपनी पुत्र वधु से ही बेटे को आग दिलाई। श्राद्ध आदि के बाद उन्होंने पुत्र वधु को उसके भाई के साथ भेजते हुए कहा कि इसकी दूसरी शादी करा देना, किंतु बहू भगत जी की सेवा में ही अपने बाकी दिन बिताना चाहती थी। बहू वहीं रहने की बात करती है तो भगत जी घर छोड़कर जाने की बात कह देते हैं। बालगोबिन भगत तीस कोस पैदल चलकर गंगा स्नान के लिए जाते। रास्ते में वे किसी का सहारा भी नहीं लेते और ना ही किसी का कुछ खाते। बुढ़ापे में भी जवानी जैसा जोश था। अंतिम बार जब नहाकर आए तो बीमार रहने लगे, किंतु अपने नियम नहीं छोड़े। अंतिम संध्या के समय जब उन्होंने गाया तो आवाज़ में बिखराव आया हुआ था। सुबह के समय जब लोगों ने गीत नहीं सुना तो आकर देखा कि बालगोबिन भगत इस दुनिया से प्रस्थान कर चुके हैं। डियर फ्रेंड्स, इस पाठ के माध्यम से रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने हमें एक संदेश दिया है। क्या संदेश दिया है, समझ लेते हैं। इस पाठ के माध्यम से लेखक ने वास्तविक साधुत्व का परिचय हमें दिया है। गृहस्थी में रहते हुए भी व्यक्ति साधु हो सकता है। साधु की पहचान उसका पहनावा नहीं अपितु उसका व्यवहार है। व्यक्ति का अपने नियमों पर दृढ़ रहना, निजी आवश्यकताओं को सीमित करना, सामाजिक कुरीतियों को दूर करने के लिए प्रयत्नशील होना तथा मोह माया के जाल से दूर रहने वाला व्यक्ति ही साधु हो सकता है। बालगोबिन भगत भगवान के निराकार रूप को मानते थे। उनके अनुसार उनका जो भी है वह मालिक की देन है, उस पर उसी का अधिकार है। इसीलिए वे अपने खेतों की पैदावार कबीर मठ में पहुंचा देते थे।
अपने बेटे की मृत्यु पर उन्होंने अपनी पुत्र वधु से सारे क्रियाकर्म करवाए। वे समाज के प्रचलित मान्यताओं को नहीं मानते थे। उन्होंने पुत्रवधु को पुनर्विवाह के लिए उसके घर भेज दिया था। वे अपने निजी स्वार्थ के लिए कुछ नहीं करते थे। उनके अनुसार उनके सभी कार्य परहित में होते थे। वे अंत तक अपने बनाए नियमों में विश्वास करते हुए जीते रहे थे। उन्होंने आत्मा के वास्तविक रूप को पहचान लिया था। अंत में आत्मा का परमात्मा से मिलन हो जाता है, इसलिए उसका मोह व्यर्थ है। व्यक्ति को अपनी मुक्ति के लिए परमात्मा से प्रेम करना चाहिए, ऐसा उनका मानना था। वह ऐसे विचार रखते थे कि मृत्यु जो है वो उत्सव का दिन होता है। इस पाठ के माध्यम से लेखक लोगों को पाखंडी साधुओं से सचेत करना चाहता है। वास्तविक साधु वही होते हैं जो समाज के सामने उदाहरण प्रस्तुत करें और समाज को पुरानी सड़ी गली परंपराओं से मुक्त कराएं। तो यह संदेश हमें इस पाठ के माध्यम से लेखक देना चाहते हैं। सो DEAR फ्रेंड्स, इस पाठ के प्रमुख पात्र हैं बालगोबिन भगत। तो बालगोबिन भगत के चरित्र, उनकी विशेषताएं और उनके वेशभूषा के बारे में जानना आवश्यक है। चलिए अब हम बालगोबिन भगत के व्यक्तित्व और उनके रंग रूप और उनकी वेशभूषा के बारे में समझ लेते हैं। बालगोबिन भगत एक मंझोले कद के गोरे चिट्टे व्यक्ति थे। उनकी उम्र साठ से ऊपर थी और उनके बाल पक गए थे। वे लंबी दाढ़ी नहीं रखते थे जैसे कि साधु रखते हैं, और कपड़े बिल्कुल कम पहनते थे। कम कपड़ों में एक लंगोट और सर्दी में एक कंबल डालते थे। कबीर पंथियों वाली टोपी वो सर पे पहनते थे। सर्दियों में ऊपर से कंबल ओढ़ते और वह गृहस्थ थे, लेकिन सही मायने में वे साधु थे। माथे पर रामानंदी चंदन का टीका और गले में तुलसी की जड़ों की बेडोल माला पहनते थे। उनका एक बेटा और एक पतोहू यानी बहू थी। वे कबीर को साहब मानते थे, किसी दूसरे की चीज़ नहीं छूते और ना बिना वजह झगड़ा करते थे। उनकी अपनी खेती बाड़ी थी, साफ सुथरा मकान था। खेत में जो भी उपज होती उसे वो कबीर मठ में दान दे देते और जो मिलता उसी में गुजारा करते थे। तो यह उनका स्वभाव था और ऐसे वो दिखते थे। DEAR फ्रेंड्स, पाठ से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर पर नज़र डालते हैं। बालगोबिन भगत की दिनचर्या सबसे अचरज का कारण क्यों थी?
बालगोबिन भगत की दिनचर्या लोगों के अचरज का कारण इसलिए बन गई थी क्योंकि वे जीवन के सिद्धांतों और आदर्शों का अत्यंत गहराई से पालन करते थे, उन्हें अपने आचरण में उतारते थे। वृद्ध होते हुए भी उनकी स्फूर्ति में कोई कमी नहीं थी। सर्दी के मौसम में भी भरे बादलों और भादों की आधी रात में भी वे भोर में सबसे पहले उठकर गांव से दो मील दूर स्थित गंगा स्नान करने जाते थे। खेतों में अकेले ही खेती करते तथा गीत गाते रहते। विपरीत परिस्थिति होने के बाद भी उनकी दिनचर्या में कोई परिवर्तन नहीं आता था। एक वृद्ध में अपने कार्य के प्रति इतनी सजगता को देखकर लोग दंग रह जाते थे। नंबर टू, बालगोबिन भगत पाठ में चित्रित भगत गृहस्थ होकर भी हर दृष्टि से साधु थे। क्या साधु की पहचान माला, तिलक तथा गेरुए वस्त्रों से होती है या उसके आचार विचार से? इस विषय में अपने विचार प्रस्तुत कीजिए। तो किसी भी साधु की पहचान माला, तिलक तथा गेरुए वस्त्रों से नहीं, अपितु उसके आचार विचार से होती है। साधु भौतिक वस्तुओं का संचय नहीं करता, अभाव व कष्ट में भी जीवन जीते हुए सुख का अनुभव करता है। परोपकार की भावना उसका जीवन लक्ष्य होता है। भगत गृहस्थ होते हुए भी साधुता की कसौटी पर खरे उतरते थे। वह कृत्रिमता व आडंबरों से कोसों दूर थे। वह त्याग प्रवृत्ति में ही जीवन की सार्थकता मानते थे, इसीलिए उनको गृहस्थ होने के साथ साथ साधु भी कहा गया है। बालगोबिन भगत की उन तीन विशेषताओं का उल्लेख कीजिए जिसके कारण उन्हें भगत कहा जाने लगा। तो नंबर वन, भगत के मन में दूसरों के प्रति कल्याण की भावना थी, जो कि एक सच्चे सच्चे साधु में होती है। नंबर टू, ईर्ष्या, देश, लोभ, लालच, स्वार्थ उनमें लेस मात्र भी न थे। नंबर थ्री, बाह्य आडंबरों व पाखंडों के विरोधी भगत जी सीधा साधा जीवन व्यतीत करते थे। इन्हीं विशेषताओं के कारण उन्हें भगत कहा जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालगोबिन भगत किस संत के अनुयायी थे? उन पर उनका कितना प्रभाव था? तो बालगोबिन भगत संत कबीरदास जी के अनुयायी थे। कबीरदास पर उनकी अगाध श्रद्धा थी। वे कबीर को अपना साहब मानते थे और उन्हीं की दी गई शिक्षाओं का पालन करते थे। उनका सब कुछ साहब का था। खेत में जो फसल होती वो कबीर के दरबार में ले जाते और जो भी प्रसाद मिलता उसे वापस ले आते, उसी में अपना गुजारा चलाते। कबीर की ही भांति वे परमात्मा में विश्वास रखते थे। वास्तव में कबीर के विचारों पर उनकी अगाध श्रद्धा थी।
बालगोबिन भगत की मृत्यु के विषय में क्या मान्यता थी? तो बालगोबिन भगत की मृत्यु के विषय में सबसे भिन्न मान्यता थी कि उनके अनुसार मौत दुख का कारण न होकर उत्सव का दिन है। यह विरहिणी का अपने प्रिय से मिलन का दिन है। उनके अनुसार मृत्यु वह है जब शरीर को छोड़कर आत्मा परमात्मा से मिलती है, इसलिए इस दिन किसी भी प्रकार का शोक नहीं मनाना चाहिए। सो डियर फ्रेंड्स, यह थे इस पाठ के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। आप सभी इसे पढ़ेंगे, इन प्रश्न उत्तर का अभ्यास करेंगे। आशा करती हूँ यह पाठ आप सभी को समझ आया होगा। So this is time for leave. Thank you for being with us. Be healthy, be happy, keep safe yourself. Take care. Bye bye.